हिमाचल प्रदेश की खुबसूरत राजधानी शिमला जहां का वर्चुल टूर करवाने की बात मैंने आप से कही थी बहुत सी लोकेशन्स के बारे में इन्फॉर्मेशन देते हुए आज मैं आपको शिमला के आईजीमसी के बारे में बताऊंगा जो की मैडिकल कॉलेज होने के साथ साथ हिमाचल के टॉप हॉस्पिटल में से एक है हजारों मरीज हर दिन यहां से ठीक हो कर जाते हैं मगर कहीं ना कहीं इस हॉस्पिटल के बारे में कुछ ऐसी बातें बताई जाती है जिनकी वजह से लोग यहां इलाज करवाने से पहले जरूर सोचते हैं सबसे पहले हम आपको IGMC कैसे पहुंचे यह बताते हैं IGMC होस्पिटल दरिज से कुछ ही आगे है IGMC आने के लिए आप लगकर बाजार, बस्टेंड, सुन्जोरली और मौर रोड से आ सकते हैं मौर रोड में वेकल्स अलाउट नहीं है इसलिए आपको यहां से पैदल ही आना पड़ेगा पैदल चलते हुए आपको बेहत खुब सूरत रास्ता यहां से देखने को मिल जाता है जगा जगा फूर्ट्स, मौमोस और अंडे के ठेले आपको देखने को मिल जाते हैं और हैरानी की बात तो यह है कि यह लोग आधी रात तक यहां आपके लिए एविलेबर रहते हैं फिर भी एक बात है जिसने बहुत से लोगों के मन में डर बिठा रखा है बहुत सी यूट्यूब वीडियोस कहती है कि IGNC शिमला हॉंटेड है यानि भूतिया कहा जाता है कि अकसर देर रात को लिफ्ट यहां फंस जाती है लाइट्स फ्लक्चुेट होती है और यहां एक बिटिश नर्स दिखाई देती है हॉस्पिटल के अंदर मरीजों को अकेले में ऐसा लगता है जैसे उनके पास कोई बैठा है दरसल यह सारी बातें छूट है उन वीडियोस पर लाखों व्यूस भरे पड़े हैं और उन क्रियेटर्स का में मकसर यही है कि व्यूस कैसे लाए जाए कोई मरीज अपनी बिमारी से मरे या ना मरे पर उनकी वीडियोस देखने के बाद ज़रूर मर सकता है यहां तक की वो क्रियेटर्स शिमला से बिलॉंग तक नहीं करते और कुछ एक तो हिमाचल से भी नहीं है और जिस लिफ्ट के रुकने की बात वो कर रहे हैं यह यहां लाइट चले जाने पर ही होता है और हर रोज तो बिल्कुल नहीं होता हलांकि उसके लिए भी जनरेटर्स है पर वहम का कोई इलाज नहीं बात करे आईजी अमशी शिमला की हिस्टरी की तो यह 1966 में अस्तित्तव में आया था जो की बहुत पुराना नहीं है उससे पहले इस लोकेशन को स्नो डाउन के नाम से जाना जाता था और जो लोग बिटिश नर्स की बात कर रहे हैं उन्हें बता दें कि बिटिश टाई में ये हॉस्पिटल था ही नहीं कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि यहां जिन मरीजों की मृत्यू हो गई थी उनकी आत्माएं खुमती है अगर ऐसा है तो हर बड़ा हॉस्पिटल हॉन्टेड होना ही चाहिए क्योंकि मृत्यू तो लगभग हर हॉस्पिटल में होती है दरसल ये सारी अफवाएं है एक खुब सूरत राज्जे के बहतरीन हॉस्पिटल को बदनाम करने की जहां पर नए नए डेवलपमेंट्स आए दिन हो ही रही है क्रिप्या गलत मेसेज ना फैलाएं क्योंकि ये बहुत से लोगों के मन में वहम पैदा कर देता है और मैंने पहले भी कहा था वहम का कोई इलाज नहीं होता हालांकि शिमला में सचमुच के हॉंटेट प्लेसिज भी है जिनकी वीडियो भी हम आपको देंगे पर इस वीडियो पर हंडर्ड लाइक्स कम्पलीट होने के बाद मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बबाए